प्रिय विद्यार्थियों, आज हम देखेंगे अणुवेगों का वितरण किस प्रकार होता है, यानी कि एक दी गई वेग परास में कितने अणु स्थित होते हैं। तो यहाँ पर हम अणुगति सिद्धांत से अच्छे से जानते हैं कि गैस के अणु पर सभी संभव दिशाओं में सभी संभव वेगों से गतिमान हो सकते हैं और अपनी गति के दौरान ये आपस में भी टकराते हैं और पात्र की दीवारों से भी टक्कर करते हैं और जिसके कारण उनके वेग का जो मान है वो भी बदल जाता है और दिशा भी बदल जाती है। और Maxwell ने बताया कि, कि किसी निश्चित वेग परास में अणुओं की संख्या निश्चित रहती है अगर जो आपका निकाय है वो स्थायी अवस्था में आ गया है तो। निकाय की स्थायी अवस्था में निश्चित वेग परास में अणुओं की संख्या नियत होती है, निश्चित होती है और यह Maxwell का वेग वितरण नियम है। और इस Maxwell के वेग वितरण नियम का जो सूत्र है उसने उन्होंने सांख्यिकी विधियों से पूर्व ही इसको निकाल लिया था, परंतु बाद में इसे बोल्ट्जमैन ने सांख्यिकी विधियों से ज्ञात किया, इसलिए हम इसे अब Maxwell Boltzmann वितरण नियम कहते हैं। अब हम ये देखते हैं कि हम इसे निकालते कैसे हैं। तो Maxwell Boltzmann वेग वितरण नियम के लिए हमने जो परिकल्पना यूज़ की है वो है गैसों के अणुगति सिद्धांत की। तो उसके अनुसार जो गैसों की अणु अणुओं की संख्या है वो बहुत अधिक होती है और उनके वेग ज़ीरो से इन्फिनिटी तक कुछ भी मान संभव हो सकते हैं उनके। हम ये भी कह सकते हैं कि अगर हम चाल की बात कर रहे हैं तो हम कह सकते हैं कि अणुओं की चाल ज़ीरो से इन्फाइनाइट तक कुछ भी हो सकती है, और वेगों की हम बात कर रहे हैं तो किसी एक दिशा में वेग ज़ीरो से इन्फाइनाइट, तो अगर मैं प्लस एक्स दिशा में चल रही हूँ तो मैं ये भी कह सकती हूँ कि ज़ीरो से इन्फाइनाइट, और अगर मैं माइनस दिशा में चल रही हूँ, minus x minus y minus z दिशा में चल रही हूँ तो माइनस इन्फिनिटी भी कह सकती हूँ। तो अगर मैं मान की बात करूँ, परिमाण की बात करूँ, तो परिमाणों में हम कह सकते हैं कि वेग ज़ीरो से इन्फाइनाइट तक कुछ भी हो सकते हैं। और जो गैस के अणुओं का आकार है वो बिंदु मात्र माना गया है, जो अणु हैं वो पॉइंट पार्टिकल्स माने गए हैं, इसलिए जो अणुओं का आयतन है वो पात्र के आयतन की तुलना में, गैस के आयतन की तुलना में बहुत कम हो जाता है। और अणुओं की जो गति है वो यादृच्छिक और अनियमित है, और ये अणु परस्पर पात्र पात्र की दीवारों से और आपस में टकराते रहते हैं। और ये टकरें कैसी होती हैं, पूर्णतः प्रत्यास्थ होती हैं। और प्रत्यास्थ टक्कर आप जानते हैं जिसमें ना तो संवेग की हानि होती है ना ही गति ऊर्जा की हानि होती है। और सभी जगह गैस में घनत्व क्या है, समान है। ऐसा नहीं है कि कण के जो अणु हैं एक जगह इकट्ठे हो रहे हों दूसरी जगह बिखरे हुए हों, ऐसा नहीं है। गैस का घनत्व क्या है, सभी जगह समान है। और हालांकि हम ये अच्छे से जानते हैं कि अणुओं के वेग परिवर्तनशील हैं, तब भी एक नियत वेग परास में अणुओं की संख्या समान रहती है। तो अब हमने ये मान लिया वेग वितरण नियम निकालने के लिए कि इकाई आयतन में किसी भी पात्र के अणु, गैस के अणुओं की संख्या कितनी है? एन है। एकांक आयतन में पात्र में अणुओं की संख्या एन का मतलब ये हम कह रहे हैं नंबर डेंसिटी। तो नंबर डेंसिटी कितनी है इसकी? एन है। और किसी समय जो अणु का वेग है वह हमने मान लिया है सी है। एक्स दिशा में अणु का वेग घटक यू, वाई दिशा में वी, जेड दिशा में डब्ल्यू और इसी तरह सी से डी सी परास में कितना है? एक्स दिशा में u plus D U, Y दिशा में v plus D V और जेड दिशा में डब्ल्यू प्लस डी डब्ल्यू। और अणुओं के वेग एक्स दिशा में यू से u plus D U होने की प्रायिकता हमने मान ली कितनी है? F U D U. Y दिशा में अणुओं के वेग v से v plus D V होने की प्रायिकता हमने मान ली एफ वी डी वी है। और z दिशा में अणुओं के वेग एफ डब्ल्यू डी डब्ल्यू से डब्ल्यू प्लस डी डब्ल्यू के बीच होने की संभावना कितनी है? एफ डब्ल्यू डी डब्ल्यू है। तो संयुक्त प्रायिकता क्या हो जाएगी? पी यू वी डब्ल्यू हम देंगे F U F V F W D U D V D W से। और इन वेग परासों में जो अणुओं का घनत्व होगा वो दिया जाएगा D N is equal to, अब हमने इसको क्या किया है, ये जो प्रायिकता है इसको हमने किससे गुणा कर दिया है, नंबर डेंसिटी एन से गुणा कर दिया है। तो ये मुझे बताएगी कि इन वेग परासों में अणुओं का संख्या घनत्व कितना होगा। अगर अब हम वेलोसिटी स्पेस की बात करें तो वेलोसिटी स्पेस मतलब एक्स वाई जेड को हमने किससे रिप्लेस किया है, you V W से रिप्लेस किया है। तो वेलोसिटी इसमें इसमें अगर हम एक अल्पांश इस वॉल्यूम एलिमेंट की कल्पना करें तो इसके जो वॉल्यूम होगा वो होगा D U D V D W. और इसमें जो वेलोसिटी पॉइंट्स की संख्या होगी, जो डेंसिटी होगी इस आयतन में, वो हो जाएगी D N upon D U D V D W. और वो किसके द्वारा दी जाएगी, N F U F V F W के द्वारा। जो भी हमने पहले सूत्र निकाला है उसी में ही हमने डी एन में किसका डिवाइड कर दिया है, D U D V D W का। और ये मुझे एक्चुअली क्या बता रहा है कि वेलोसिटी स्पेस में number density of velocity volume element में कितनी नंबर डेंसिटी है, इसका मान मुझे बता रहा है। यानी density of velocity points in velocity space. क्या बता रहा है ये मुझे, density of velocity points in velocity space. अब वेलोसिटी स्पेस में अगर हम ये जो अल्पांश आयतन है किस पे स्थित है, सी वे दूरी पर स्थित है, यानी सी वेग पर स्थित सभी अल्पांशों में घनत्व समान होना चाहिए, क्योंकि हमने कहा है घनत्व अलग अलग नहीं है, घनत्व सभी अणुओं का समान है सब जगह, इसलिए नियत सी के लिए घनत्व समान है, इसलिए एन एफ यू ये जो हमने घनत्व निकाला है वेलोसिटी पॉइंट्स का, ये क्या होना चाहिए, कांस्टेंट होना चाहिए, यानी N F U F V F W क्या होना चाहिए, कांस्टेंट होना चाहिए। और ये कांस्टेंट है तो डिफरेंशियल इसका ज़ीरो हो जाएगा। और जब हम इसका डिफरेंशियल करेंगे तो हम जानते हैं एक फंक्शन को कांस्टेंट रख के, एक पहले दो को कांस्टेंट रख के तीसरा का करेंगे, और दूसरे दो का रख के पहले का करें, यानी किसी हम दो को कांस्टेंट रख के एक का डिफरेंशियल करेंगे। तो F V F W as it is और हमने डिफरेंशियल किया किया किसका? एफ़ यू का पहले टर्म में, यानी del F U del U D U हो गया। दूसरी बार में हमने किया एफ़ वी का डिफरेंशियल और एफ़ यू और एफ़ डब्ल्यू एक, एक सा रखा गया है तो F W F U del F V D V D V del V और डी वी. अब लास्ट टाइम हम किसका करेंगे? डब्ल्यू का करेंगे डिफरेंशियल, ये दोनों कांस्टेंट रहेंगे। तो F U F V del F W del W D W is equal to zero. अब हम इस पूरे इक्वेशन में किसका भाग दे देते हैं? एफ़ यू एफ़ वी और एफ़ डब्ल्यू का। तो हमें दिख रहा है ये क्या बन जाएगा? One upon F U del del U of F U D U plus one upon F V del del V of F V D V one upon F W del del W of F W D W is equal to zero. और चूँकि सी नियत है तो इस सी इसको केंद्र मानकर सीधी त्रिज्या का अगर हम यहाँ गोला खींचें तो इस गोले का जो त्रिज्या होगी वो किसके द्वारा दी जा सकती है? U square plus V square plus W square के द्वारा। और चूँकि ये नियत है इसलिए इसका अवकलन करने पर मुझे क्या मिलेगा? यू डी यू, क्योंकि इसका अवकलन करूँगी तो टू सी डी सी, और डी सी नियत है इसलिए डी सी शून्य होने की वजह से ये ज़ीरो हो जाएगा। और ये देगा मुझे टू यू डी यू, ये देगा टू वी डी वी और ये देगा टू डब्ल्यू डी डब्ल्यू। तो चूँकि ये ज़ीरो है तो मैंने टू सब जगह से हटा दिया है। तो मेरे पास दो प्रतिबंधों को संतुष्ट करना है। एक तो पहला प्रतिबंध जिसमें हमने ये कहा कि आपके पास ये जो आपके पास ये जो अल्पांश घनत्व, अल्पांश आयतों में जो घनत्व है वो समान है, उसको मानते हुए ये फ़र्स्ट कंडीशन और सेकंड कंडीशन, इन दोनों प्रतिबंधों को जब हम सेटिस्फाई करते हैं तो हम लैग्रांजे का अनडिटरमाइंड मल्टीप्लायर का मेथड यूज़ करते हैं। और उसके लिए हम क्या करते हैं कि इसको हम एक कांस्टेंट से गुणा करके इसमें जोड़ देंगे और ये चूँकि दोनों ज़ीरो के बराबर है फिर हम इसको ज़ीरो के बराबर कर देंगे। तो मेरे पास क्या रिजल्ट आ जाएगा लैग्रांजियन मेथड से कि one upon F U del del U of F U plus beta U D U is plus one upon F V del del V of F V D V plus beta V D V one upon F W del del W of F W plus beta W और बाहर ब्रैकेट के D W is equal to zero. यानी हर दिशा के लिए यहाँ पर हमने ये जो क्वांटिटी है इसका मान क्या है, सबको मिला के हमने क्या किया है ज़ीरो, जहाँ बीटा क्या है एक अनडिटरमाइंड मल्टीप्लायर है, अज्ञात गुणक है। अब चूँकि यू वी डब्ल्यू सब एक दूसरे स्वतंत्र हैं, ये एक्स पे निर्भर है, ये वाई पे और ये पूर्णतया जेड पे निर्भर है, इसलिए हम ये कह सकते हैं कि इस इक्वेशन के सेटिस्फेक्शन के लिए ज़रूरी है कि one upon F U del del U of F U plus beta U is equal to zero, इसी तरह one upon F V del del V of F V beta V is equal to zero, और इसी तरह जेड डायरेक्शन के लिए one upon F W Del del W plus beta W should be equal to zero. तो ये लैग्रांजियन मेथड से हमने ये इक्वेशन हमें मिली है। अब इसमें एफ़ यू एफ़ वी और एफ़ डब्ल्यू का मान निकालने के लिए हम तीनों को हल करेंगे। तो किसी एक को हम हल कर ले, बाकी का चूँकि सभी इक्वेशन सेम है तो बाकी का हल भी वैसे ही मेरे पास आ जाएगा। तो पहले समीकरण को जब मैं हल करती हूँ तो मैं क्या करती हूँ कि वन अपन एफ़ यू मेरे पास है और बीटा यू को मैं दूसरी ओर ले जाती हूँ तो one upon F U del del U F U is equal to minus beta U, या फिर एफ़ यू वाले टर्म को हम एक साथ रहने देते हैं, यू को इधर ले आते हैं तो ये बन जाता है del of F U upon F U is equal to minus beta U del U. अब यहाँ पर इसका हम इंटीग्रेशन करते हैं इस समीकरण का। जब मैं इसको इंटीग्रेशन करती हूँ तो ये बन जाता है एल एन एफ़ यू और ये देगा minus beta U square upon two plus, क्योंकि अन हमने कोई लिमिट नहीं लगाई है इसलिए ये एक कांस्टेंट आएगा, उसको हम लिख रहे हैं एल एन ए से। तो अब हम इसको सॉल्व करते हैं तो ये बन जाएगा L N F U minus L N A is equal to minus beta U square upon two, या फिर एफ इसका इन्वर्स फ़ंक्शन लेते हैं तो ये बन जाएगा F U upon A is equal to E की पावर, क्योंकि ये एल एन का इन्वर्स तो स्वयं हट जाएगा तो एक्सपोनेंशियल लेंगे तो ये बच जाएगा एफ़ यू अपॉन ए, और यहाँ ये एक्सपोनेंशियल लग जाएगा तो ई की power minus beta U square upon two, और या फिर मेरे पास आ गया कि F U is equal to A beta upon two को मैंने रख दिया है बी, तो ये बन गया मेरे पास F U is equal to A E की power minus beta U square. इसी तरह एफ़ वी निकालेंगे तो ए बी की ए ई की power minus beta V square, इसी तरह एफ़ डब्ल्यू तो आपके पास आ जाएगा ए ई की power minus beta W square. तो F U F V F W का मान मेरे पास क्या आ जाएगा ए क्यूब ई की power minus B U square plus V square plus W square. अब मुझे यहाँ कांस्टेंट ए का मान भी चाहिए और कांस्टेंट बी का मान भी चाहिए। तो कांस्टेंट ए का मान निकालने के लिए हम क्या करते हैं, क्योंकि किसी भी निकाय में गैस का जो अणुओं का घनत्व है हमने कितना मान के चले हैं हम एन है, और ये चूंकि डी एन का जो मान है वो होता है N F U F W F U F V और F W D U D V D W. यहाँ पर हम यहाँ एक चीज़ ऐड कर लेते हैं और वो है एफ डब्ल्यू। तो ये मान आपके पास अणुओं का संख्या घनत्व था, और अगर मैं इसको इंटीग्रेट करूंगी पूरे दिए गए स्पेस में माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी तक, तो अणुओं की संख्या मुझे संख्या घनत्व मुझे मिल जाएगा। तो इसलिए एन इज इक्वल टू हम ट्रिपल इंटीग्रल कर रहे हैं क्योंकि एफ एक्स दिशा में भी हो रहा है, वाई दिशा में भी हो रहा है और जेड दिशा में भी हो रहा है। और यहाँ से चूंकि ये दोनों तरफ इसको मैं इंटीग्रेट करूँगी तो यहाँ से मुझे क्या मिल जाता है, क्योंकि ये एन के बराबर आएगा तो और इसमें एन है तो ये इज इक्वल टू वन हो गया। ये ए क्यूब इसमें हमने F U F V W का मान रखा है तो ए क्यूब बाहर आ जाएगा, पहला इंटीग्रेशन बन गया ई की power minus B U square D U, दूसरा इंटीग्रेशन बन गया ई की power minus B V square D V, और तीसरा इंटीग्रेशन मेरे पास आता है ई की power minus beta W square D W. अब हम इसको किसी को ए स्टैंडर्ड मेथड से सॉल्व करते हैं तो ये मान मिलता है मुझे रूट पाई अपॉन बी, तो रूट पाई अपॉन बी इधर से भी एक्स से एक्स वाले कंपोनेंट से भी, वाई वाले से भी और जेड वाले से भी, यानी यू वाले से भी, वी वाले से भी और जेड वाले से भी मिलेगा। तो इससे नेट रिज़ल्ट हो जाएगा कि one is equal to A cube root pi upon B का होल क्यूब, यानी ए क्यूब का मान बी अपॉन पाई की पावर थ्री बाई टू या फिर ए का मान हो गया आपके पास बी अपॉन पाई की पावर हाफ़। तो यहाँ पर ए का मान बी के टर्म्स में आया है। तो अगर मुझे बी पता है तो मुझे ए भी पता लगेगा। तो बी का मान ज्ञात करने के लिए अब हम क्या करते हैं, दाब को हम यूज़ कर रहे हैं। तो मान लिया जो किसी क्षण एक अणु है, वो यू वेग से चलकर एक्स दिशा में चलकर पात्र की एक्स वाई ये सामने ये एक्स दिशा मैंने मानी है तो ये जो तल सामने जिससे ये टकराएगा वो वाई जेड होगा और ये तल मैंने आर मान लिया है। तब जो टक्कर से पूर्व अणु का संवेग था वो एम यू था। अब जब ये टकराता है तो टक्कर के बाद चूँकि वेग की दिशा बदल जाती है, जो संवेग हो जाएगा वो हो जाएगा माइनस एम यू, इसलिए टक्कर से जो अणु के संवेग में परिवर्तन हुआ वो हो जाएगा M U minus minus M U यानी कि टू एम यू के बराबर। और ये जो माइनस you वाले से चलकर अब अणु लौट रहा है वो सामने इसके सामने वाले स्थित तल से टक्कर करता है और टक्कर होकर के पुनः वापस इसी और गतिमान होता है क्योंकि टकरे प्रत्यास्थ हैं। तो दो क्रमागत टक्करों के मध्य जो समय अंतराल है वो है टू अपॉन यू के बराबर और टक्कर की आवृत्ति हो जाएगी इसलिए वो हो जाएगी you upon two के बराबर। तो अणु जो दाब लगाएगा, एक अणु की हम हम बात कर रहे हैं, तो एक अणु जो इस दीवार पे दाब लगा रहा है वो दाब हम जानते हैं डेफिनेशन से बल अपॉन क्षेत्रफल होता है और बल होता है संवेग में परिवर्तन की दर के बराबर न्यूटन के नियम से अपॉन क्षेत्रफल। और संवेग में परिवर्तन की दर कितनी होगी कि एक टक्कर में प्रदत्त संवेग कितना है और टक्कर की आवृत्ति कितनी है उससे हम गुणा कर देंगे और उससे मुझे क्या मिल जाएगा संवेग में परिवर्तन की दर। तो संवेग में परिवर्तन की दर अपॉन क्षेत्रफल यानी डीपी जो मैं निकाल रही हूँ वो हो जाएगा two M U into U by two. टक्कर की आवृत्ति you by two है, क्षेत्रफल हमने एकांक मान लिया है और जो टक्करों में प्रदत्त संवेग है एक टक्कर में वो है टू एम यू के बराबर। तो कुल प्रदत्त संवेग जो लगाया गया दाब हो गया प्रति एकांक क्षेत्रफल पर, क्योंकि क्षेत्रफल को हमने क्या माना है एकांक, तो प्रति एकांक क्षेत्रफल पर एक अणु के द्वारा जो दाब लगाया जा रहा है वो है एम यू स्क्वायर के बराबर। और अणुओं का वेग संख्या घनत्व तो अगर एन यू है तो इनके द्वारा लगाया गया कुल दाब कितना हो जाएगा दीवार पर, वो हो जाएगा D P is equal to N U E की power sorry D P is equal to N U M U square, जहाँ एन यू क्या है अणुओं का जो संख्या घनत्व है किसी एक दिशा में यानी एक्स दिशा में, तो वो मान किसके द्वारा दिया जाएगा N F U D U के द्वारा। तो ये मान हो गया एन ए ए की power minus B U square D U, क्योंकि F U D F U का मान मैं निकाल चुकी हूँ इसलिए। तो प्रेशर या फिर ये चूंकि अंतराल बहुत क्लोज वेलोसिटी कुछ भी हो सकती है माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी तक, और ये सतत रूप से बदल सकती है, इसलिए हम समेशन को इंटीग्रेशन में बदल देते हैं। तो P is equal to minus infinity से प्लस इन्फिनिटी, चूंकि वेगों के मान माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी तक कुछ भी हो सकते हैं, इसलिए ये हो जाएगा इंटीग्रेशन माइनस इन्फिनिटी से plus infinity N U M U square. अब एन यू का मान हम रख देते हैं तो एन यू का मान यहाँ मेरे पास आ जाएगा। एन से मैंने यहाँ ये मान एन यू का लिखा हुआ है, इसको मैं यहाँ रख रही हूँ तो मुझे रिजल्टेंट मिल जाता है M N A U square E की power minus B U square D U. जो कॉन्स्टेंट टर्म है वो इंटीग्रेशन से बाहर ले ली गई हैं तो इंटीग्रेशन बच जाता है you square ई की power minus B U square D U. और स्टैंडर्ड इंटीग्रेशन से इसकी वैल्यू क्या है, one upon four root pi upon B cube. तो रिजल्टेंट जो मेरे पास आ जाता है प्रेशर के लिए, वो रिजल्ट प्रेशर के लिए मुझे मिलता है इस समीकरण से कि आपके पास P is equal to M N upon two B. अब ये प्रेशर हमें आदर्श, जो कि गैस के सिद्धांत यूज़ कर रही हूँ, अणुगति सिद्धांत, तो आदर्श समीकरण से गैस समीकरण से मैं जानती हूँ P V is equal to R T होता है, या P V is equal to N R को हम लिख सकते हैं एन के बी, और वी से डिवाइड करते हैं तो ये बन जाता है P is equal to N V K B T, और यहाँ पर बी के बी क्या है, बोल्ट्जमैन कांस्टेंट है, तो ये बन जाता है एन के बी टी। तो ये भी प्रेशर है जो आदर्श गैस के लिए निकाला गया है, ये भी प्रेशर है जो हमने अभी इस मेथड से निकाला है। तो ये दोनों तरीके हमारे डिफरेंट है, लेकिन मान वही आना चाहिए, इसलिए दोनों को हमने इक्वेट किया। इक्वेट किया तो बी का मान मेरे पास आ गया M upon two K B T, और जब मुझे बी का मान पता चल गया तो ए का मान चूंकि बी के टर्म्स में था तो मुझे ए का मान भी मिल गया कि M upon two pi K B T की पावर हाफ। तो जो एक गिवन वेलोसिटी परास में जो अणुओं का संख्या घनत्व है डी एन, वो क्या मिल गया मुझे, N M upon two pi K B T की पावर थ्री बाई टू ई की power minus M upon two K B T U square plus V square plus W square into D U D V D W. तो ये बताता है एक गिवन वेग परास में किस प्रकार से अणुओं का वेग वितरण है, कितने अणु किस वेग परास में स्थित हैं, इसलिए ये कहलाता है Maxwell का वेग वितरण नियम। अब इस एक वेग वितरण नियम को अगर हम देखें तो इसमें अगर मैं देखूं ये वाली जो टर्म है ये है मेन टर्म ई की power minus M U square minus M U square two K B T, बाकी सब कांस्टेंट टर्म है। तो अगर हम यहाँ देखें तो यहाँ पर ई की पावर ज़ीरो जो होता है वो वन होता है, तो ज़ीरो पर ये मान मैक्सिमम मान देगा, और इसकी तरफ प्लस में वेलोसिटी है तो भी मान घटेगा क्योंकि you square हो रहा है, और माइनस में वेलोसिटी है तो भी मान घटेगा। किससे घटेगा, ई की power minus U square upon two K B T. ये चरघातांकी क्षय वाली टर्म है, इसलिए ये पूरा वक्र जब मैं इस वेलोसिटी डिस्ट्रीब्यूशन का देखती हूँ किसी एक दिशा के लिए तो मुझे क्या मिलता है, ये एक गॉसियन वक्र के तुल्य मेरे पास मिल रहा है। तो इसलिए मैं इसको गॉसियन वेग वितरण नियम भी हम कहते हैं। अब इस वेग वितरण की व्याख्या क्या है, कौन सा वेग किस दिशा में किस प्रकार से मैं अधिकतम प्रायिक चाल निकालती हूँ, किस तरह से मैं अधिकतम वेग निकालती हूँ और इस प्रकार किस प्रकार से इसका हम टेम्परेचर के साथ भी इसका वेरिएशन देखते हैं, वो हम देखेंगे अगले अपने लेक्चर में। धन्यवाद।